क्या आप जानते हैं? चार रंगे के चावल होते हैं जिन से हल्थ बेनिफिट्स मिलते हैं रसकार आप देख रहे हैं? मेरे साथ और मैं हूँ आपकी दोस्त मेखाया चावल भारत में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में स्वाथ से खाया जाता है बल्कि गेहूं से जादा चावल की खपत है कुछ लोग इसे उबाल कर खाते हैं, कुछ बिर्यानी के तौर पे खाते हैं अपनी खासियत के लिए जाने जाना वाला चावल सिर्फ स्वाद में नहीं बल्कि हल्थ बेनिफिट्स भी बहुत देता है आज आपको यही बताएंगे कौन सा चावल सेहत के लिए कितना लापकारी है ब्राउन चावल भूरा चावल साबुत अनाज की तरह ही माना जाता है इसमें सफेद चावल की तुलना में एक चौथाई कप ड्राई सर्विंग में सिर्फ डेड़ ग्राम जादा फाइबर होता है बूरे चावल में पाये जाने वाला फाइबर जादा घुलनशील होता है और इसे खाने के बाद ये खून में ग्लूकोज का स्तर बढ़ने नहीं देता जो नॉर्मल चावल होता है वो आपके खून में ग्लूकोज का स्तर बढ़ा देता है लाल चावल इसका स्वाद भी थोड़ा नमकीन और थोड़ा अक्रोड की जैसा होता है लाल चावल में प्रोइथो साइनिडिन नाम की एक सामगरी होती है जिससे लुकेमिया, गरभाशय, ग्रीवा, पेट के कैंसर की कोशिकाओं पर पॉजिटिव असर पड़ता है सफेद चावल चावल के सारी किसमों में आम चावल होता है सफेद चावल इसमें आयरन, थाइसिन, विटमिन B, नियासिन, विटमिन B3 और फॉलिक असर चावल होता है इसके एक चौथाई कप में 160 कैलरी होती है ये चावल पचने में आसान होते हैं इसमें फाइबर, फॉस्फोरस, सिलेनियम, तामबा, मेगनीज होती है काला चावल ये चावल देखने में काले रंका होता है, लेकिन पकने के बाद डाग बैंग नी हो जाता है इसमें पायो जाने वाला, एंथोस, साइनिन, एक तरह का फ्लेवॉइड है जो दिल से कैंसर के लक्षणों को कम कर देता है ब्राउन राइस की तुलना में ब्लेक राइस, फाइबर और प्रोटीन में जादा होता है फुलेस्टरॉल को कम करने के लिए, पाचन सही करने के लिए, कब्स अटाने के लिए काला चावल जादा खाना बहतर बताया है तो भई अगर आपको हल्थ के बेनिफिट्स चाहिएं तो मार्केट में जाएं और ये वाले चावल खरीद के लिए हैं और जरूर खाएं